हेलो स्टूडेंट, आप सभी का Akash academy point YouTube channel में स्वागत है। और इस वीडियो पे Jharkhand polytechnic का मैं मस्ट इंपॉर्टेंट chemistry से, ठीक है, मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज आप लोगों को करवाने वाला हूं, जो आप लोग के एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, आकांक्षा सीनियर का एग्जाम हो गया है और उसमें मैंने जिस तरीके से आप लोगों को तैयारी करवाया था और जो टॉपिक बताया था, जस्ट उसी टाइप का क्वेश्चन आया है। आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन पेपर पर उठाकर देख सकते हैं। और जो जो विद्यार्थी एग्जाम दिए हैं कमेंट तो जरूर करना, ठीक है। और देखिए, आप लोगों के कटअप पर वीडियो बताया जाएगा बहुत जल्द, तो उससे पहले आप लोगों को मैं यहाँ पर बोलना चाहता हूँ कि जो विद्यार्थी सोच रहे हैं Jharkhand polytechnic में जाएंगे तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों, अभी तक अप्लाई नहीं किए तो अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि 10 April तक डेट है, ठीक है। तो अगर आप लोग जाना चाहते हो तो जल्दी से अप्लाई कर देना, क्योंकि आप टेंथ में पढ़ रहे हो। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोगों के लिए एक अच्छी मौका है, ठीक है, अच्छा करियर होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग देख लेते हैं chemistry का सबसे वायरल क्वेश्चन जो आप लोग के एग्जाम में पूछा जाएगा। और आगे आप लोगों को जूनियर आकांक्षा फोटो की तैयारी करना है, कमेंट कर देना, वहाँ पर भी आपको अच्छे अच्छे वीडियोज देंगे, ठीक है। सो फिलहाल हम आज हम लोग देखने वाले हैं जो है Jharkhand polytechnic का। तो देख सकते हैं कि आप लोग पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है क्या है कि निम्नलिखित में से कौन बुझा हुआ चूना नहीं है। तो देखिए, बुझा हुआ चूना कौन नहीं होता ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, C A O, जो कि बुझा हुआ चूना नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं पर अगले क्वेश्चन के, और अगला क्वेश्चन भी इस तरीके के घुमा करके क्वेश्चन देगा। जी हाँ दोस्तों, जो भी आप लोग यहाँ पर टाइप देख रहे हैं जस्ट इसी टाइप का देगा क्वेश्चन। देख सकते हैं क्वेश्चन हमारा क्या यहाँ पर क्या बोल रहा है। यहाँ पर बोल रहा है कि ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन है। मतलब जो है ऑक्जेलिक अम्ल जो है ये निम्न में से किस में पाया जाता है, ये आपको बोलना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है जो कि आप लोगों को बताना है। तो चलिए देखते हैं इसको आप लोग जो है क्या आंसर होगा। तो देखिए, ऑक्जेलिक अम्ल दोस्तों टमाटर में पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। उसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जो कि टेंथ में आप लोग पढ़े होंगे, जो अम्ल क्षारक तथा लवण वाले चैप्टर पे क्वेश्चन क्या है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का केमिकल सूत्र, यानी कि केमिकल फार्मूला आपको बताना है, रासायनिक सूत्र आपको बताना है। तो देखिए, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है क्या होता है, C A S O four dot, यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से लिख देता हूँ ताकि आप लोग कॉपी पे नोट डाउन कर लें, या फिर आप लोग यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, C A S O four dot half H two O, ठीक है। अगर लिखना चाहिए यहाँ पर लिख देते हैं, देखो C A S O four dot half H two O, ये होता है इसका सूत्र, ठीक है। और जिप्सम का भी पूछा जा सकता है, जिप्सम का क्या होता है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोलना, ठीक है, जिप्सम का क्या होता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को हम लोग फटाफट देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रहा है क्या है कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान। तो दोस्तों देखिए, पीएच स्केल मैं आपको समझा देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अगर सात होता है ना, तो इस सात वाला को हम लोग क्या बोलते हैं, उदासीन बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, उदासीन बोलते हैं, ठीक है।
और दोस्तों सात से अगर कम होता है, सात से कम होता है तो ये ये आपका हो जाता है एसिड वाला, और सात से अगर ज़्यादा होता है तो ये हो जाता है क्या, बेस्ड वाला, ठीक है, यानी कि क्षारक, ठीक है। और ये, ये स्केल चौदह तक होता है, जीरो से लेकर चौदह तक की स्केल होता है, ठीक है। तो उदासीन विलयन बोला था, तो इसका राइट आंसर आप लोग समझ सकते हैं, ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से सोच समझ करके आंसर देना है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन लवण है। तो देखिए लवण आप लोग पढ़े होंगे, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा लवण, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा के टू एस ओ फोर, ठीक है, के टू एस ओ फोर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि हमारे शरीर का पीएच परास बीच कार्य करता है, मतलब हमारा जो शरीर है तो हमारा जो पीएच स्केल है किसके मतलब कितने बीच के मतलब कार्य करता है, वर्क करता है। हमारा पीएच प्रयास जो है, जो ये जो है आपका कार्य करते है, आपका बताना है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, मतलब यहाँ पर आप लोगों से एक्चुअली क्या बोल रहा है कि हमारा जो शरीर है इसमें जो पीएच वैल्यू है किस पर लाई करता है, कितने पर कार्य करता है। तो दोस्तों ये दोस्त याद रखिएगा आप लोग 7.0 से लेकर 7.8 के बीच में कार्य करता है, लाई करता है, यानी कि option number B right answer होगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट सवाल है कि बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र क्या है, मॉलिक्यूल फार्मूला पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा option number C N A H C O three correct answer होगा। उसके बाद सात नंबर सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है क्या कि आवर्त सारणी की प्रथम वर्ग का सदस्य है। तो दोस्तों हमारा जो आवर्त सारणी है पीरियोडिक टेबल है, इसका प्रथम वर्ग का सदस्य क्या हो जाएगा, क्षारीय धातु होता है, है ना, option number B right answer होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछ रहा है क्या कि आवर्त सारणी का शून्य समूह, ठीक है, ये आपका हेलो, जो हेलोजन होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा हीलियम, ठीक है, हीलियम बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है यहाँ पर दोस्तों। सो ये दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि मेंडलीफ, मैं यहाँ पर थोड़ा सा कलर को चेंज नहीं करूंगा, एक मिनट इसे मैं थोड़ा सा साइज को छोटा कर लिया, ठीक है। अब देखो क्या है कि मेंडलीफ यहाँ पर पूछ रहा है कि मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्व के गुणधर्म इनमें से किनका आवर्ती फलन है। तो दोस्तों ये किसका आवर्ती फलन है आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए है क्या एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु संख्या, बी है परमाणु द्रव्यमान यानी कि एटॉमिक मास, उसके बाद जो है परमाणु आयतन, उसके बाद डी नंबर है परमाणविक आकार। तो दोस्तों जो हमारे मेंडलीफ जी थे इनका जो, जो है तत्वों के बारे में जो गुणधर्म था वो किस पर आवर्ती फलन थे, तो ये मास नंबर पर था, एटॉमिक मास, ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछ रहा है, क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है ये, आप लोग आकांक्षा में भी इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो देखिए क्या है कि आधुनिक आवर्त सारणी में बाएं से दाईं ओर जाने से जाने पर क्या होगा, परमाणु का साइज क्या होता है, आप लोगों से बोल रहा है। तो दोस्तों जब हमारा जो आधुनिक पीरियोडिक टेबल है, जो आधुनिक आवर्त सारणी है, जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो इसमें दोस्तों क्या होता है आपको बताना था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बढ़ता है, ठीक है, option number A correct answer हो जाएगा। ऑप्शन दोबारा मेंशन हो गया, इसके लिए माफ कीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि मेंडलीफ का जन्म कब हुआ था? तो मेंडलीफ का जो जन्म है वो एटीन थर्टी फोर ईस्वी में हुआ था, है ना। मैंने कहा option number A right answer हो जाएगा। ये सिंपल क्वेश्चन था, इसलिए मैंने थोड़ा सा अच्छे तरीके से बता दिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि जब मेंडलीफ ने अपना कार्य प्रारंभ किया तब कितने तत्व ज्ञात थे? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है यार, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ना जस्ट इसी टाइप का घुमा फिरा के क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है। समझ रहे हैं ना बात को मेरे। यहाँ पर बोल रहा है कि जो मेंडलीफ थे जब वो कार्य कर रहा था, ठीक है, इस तत्व के बारे में जब वो प्रारंभ कार्य किया, प्रारंभ किया, ठीक है, तो तब जो है कितना तत्व, कितना एलिमेंट ज्ञात था? तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा तिरसठ जो है तत्व ज्ञात थे, यानी कि option number D correct answer हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आपको बनाना है हर एक क्वेश्चन को ताकि एग्जाम में गलती ना हो, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि किसी भी तत्व की जो वैलेंस है कैसे निर्धारण किया जाता है, वैलेंसी यानी कि संयोजकता कैसे जो है निर्धारण किया जाता है। तो दोस्तों ये किया जाता है इलेक्ट्रॉन की संख्या से, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा, जिसे आपको याद कर लेना है। तो दोस्तों मैंने आप लोग को आज इसी प्रकार से कुछ वायरल क्वेश्चंस आप लोगों को बताया, जैसे कि आज मैंने आप लोगों को डेमो दिया कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है Jharkhand polytechnic में। तो दोस्तों आप लोग अगर पढ़ना है तो आप लोग कमेंट कर देना, जरूर से जरूर कमेंट, अच्छे अच्छे कमेंट करना कि आप लोगों को एग्जाम की तैयारी करना है, ठीक है, जरूर बोलना। और जूनियर आकांक्षा फोर्टी की तैयारी कराया जाएगा बहुत जल्द। और दोस्तों मैं बता दूं आप लोग का लाइव में देखेंगे दो दिन बाद लाइव जरूर आएंगे आप लोग के लिए, ताकि कुछ बातचीत हो सके आप लोग के। और ठीक है, आगे आपको किस तरीके से क्या करना है, टेंथ के बाद क्या करें, ठीक है, इस पर बहुत जल्द वीडियो भी बन जाएगा, ठीक है। खैर चलिए आप लोग के लिए बहुत जल्द हम अच्छे अच्छे वीडियो लाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना है, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Jharkhand polytechnic की तैयारी इस चैनल पर हो रहा है तो सभी को बोलो कि सर जी इस चैनल पर तैयारी करो, है ना। तो आप लोग शेयर से ए, किसी का भला हो या अच्छी बात है तो आप लोग बोलने का प्रयास जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।